नमस्कार मैं स्री प्रकास आपका स्वागत है असांती गर्णा सीमा भासा जाद इधान के नावने करबहाद आउगे देश तूठ रहा है इसका ताना बाल इधाना जरूरत चंद सुखिला गर्णा वसुधर को तुम्बकर भासा इधाना साप्चुछुंदर के खेल में फसी कॉंग्रेस उर्सी की खीचतान में खिशक्ती कॉंग्रेस की जम्हीं मजधार में कॉंग्रेस डूबने के इंदजार में आला कमाद तेरा वर्सों से असम में सासन कर रही कॉंग्रेस की राजनी थी अब तेजी से अपने अफसान की उर्पर रही कॉंग्रेस सासन की हर मोचे पल रही भी फलता के कालब पहले से ही जरजर हो चुकी कॉंग्रेस पार्टी की रही सही साक भी पार्टी के अंदर चल गए खीच्तान के कादर समाप्त हो चुकी है बीटे लोग सभाचुन आप परणाम से यह साफ हो गया कि असम की जनता और कॉंग्रेस को नकार चुकी है फिर भी पार्टी आला कमान ऐसे निस्चिन्थ है मानों कि पार्टी को पूरी तरफ दूबने का इंतजार किया था आईए देखते हैं कॉंग्रेस के अर्च से फर्स तक पहुतने की कहान। कई बर्सों के अथक प्रियास के बाद जब सन 2001 में राज्य में सत्ता में कॉंग्रिस की वापसी हुई तो लोगों में काफी उमीदें जागी। क्योंकि सत्ता में आने से पहले कॉंग्रिस के नेताओं ने असंती जन्ता को एक से बढ़कर एक सपने दिखाए था। भासनों में ही हर समस्या का समधान दिखा दिया गया था। सरकार का यत्रितु तत्काली प्रद्य सत्याच तरुन गोगोई को सोपा गया। केंद्र में अटलियास कामिदे के निद्रितु में राजग की सरकार चल लिए थी। गोगोई सरकार आरोप प्रत्यारों को के बीच इसी बीच सन 2004 में गंद्र में भी कॉंग्रिस के सरकार गया। दो बर्स बाद ही असम विधान सभागे हुए चुनाव में पार्टी ने अनेक हवा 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 ही गुशनाये की। जन्ता को गिख्भमित किया और दूसरी बाद फिर कॉंग्रेस सत्ता में वापस आगे। देखिए गोगोई सरकार लगातार सत्ता में तीन बार आई है। लेकिन इधर धाय तीन साल से अंदुरूनी कलर के कारण कॉंग्रेस की स्थिदी कमजोर होती जा रही है। लोकसभा चुनाओ के दौरान भी इस्थि इसपस्ट छाप देखने पूए। और वोई बिरोधी खेमा और वोई समर्थक खेमा जब तक आपस में लगते रहेंगे। कांग्रेस की स्थिती असम में अच्छी नहीं हो सकती। इस उपचुनाओ में भी कांग्रेस को मात्र एक सीट प्राप्थ होती। तो जब तक पार्टी में एक तुटता नहीं आएगी तब तक आसम में मतलब कांग्रेस की स्थिती को सुधारा दी जा साथ। देखिए, वही बात है कि जब तक फिर कॉंग्रेस पार्टी एक चुट नहीं होती। तो विरहांसभाद चुनाओ में भी उसके स्थिती बहुत कंजोर होती। जो दिपक्षी पार्डियां हैं वह एक चुट के कॉंग्रेस को हराने के थी परन्नीती बनाने में अभी से तुट है। तो इसलिए सबसे पहला यह करना होता है कि दोनों फक्ष को पुरी समर्था और प्रडियां होती। उनको आपस में अपने मद्वेद को पुलाकर पार्डियां को परन्नीती के तहत सब को लिपक्ष करना होती। जिससे अभी से उलोगत है। देखिए अब देश की जनता को जैदा दिन तर्फ मुर्थ नहीं बनाया जा सकता है। जातिवाद के नाम पर धर्म के नाम पर या अन्य कोई मुद्दे पर वोट लेने का जो तकनीक है अब कुराना हो चुका है। देश की जनता अब विकास चाती है। केवल आपस में फूट डालकर फिर छेतरिये मुद्दों को उठाकर लोगों को इमुशनल ब्लेक मिल्क नहीं किया जा सकता है। नरेन मुदी के सत्ता में आने के बाद विकास के मुद्दे पर ज्यादा जोड़ दिया जा रहा है। को देश की जनता चाहती है। चाहिए जिसकी में कि सरोकार अगरे वेख़्ंच कर दोकार जनता परकास को कॉंशनार स संध्रिक जनता को काम चाहिए। क़िये हैं बाद में सर्ता मसे फचले एक दो साल से असा में पंग्रेस की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है उसका पहला कारण है कि असंतुष गुट हावी हो रहे हैं गुगोई सरकार का पहला दो कार्जगाल में उनको ना विपक्षी दलों की तरफ से कोई चुनवती मिली ना पार्टी की तरफ से पर दीजनी बार दीजनी कारज गुट हम फो विपक्षी दलों से कम और पलाटी की अंदर से ज़्यादय मिली है विपक्षी खेम लगातार अवी रहा है और गुगोई सरकार का ज्यादा समय विपक्षी खेम के आरोफ्षोhr को जबाब देने में जा रहा है कॉंग्रेस की आफसी खी स्तान के कारण उसका असर सरकार के काम काज पर भी वहा है। जिसका नतीजा यह हुआ है कि राज में अप्रादी कटनाओं में व्रजी हुई है। राजी सरकार का प्रसाशन पर पकर कमजोर हुई है और जिसका असर चारो तरब दिखाई दिया है इसका असर एक यह भी हुआ कि विकास की जोजनाय पर भावित हुई है और कंग्रेस में आपसी फूट का फायदा विपक्षी दलों को मिला है अलाकि यहां का मुख विपक्षी दल अशम गन परिशर इस मौके का लाव उठाने में असफ़र रही है लेकिन हार्तिय जनता पार्थी को इसका लाव मिला है तो मुझे लगता है कि कंग्रेस की इस्तिती लगाता तमजोड हो रही है और केंदर से केंदर में नई सरकार आने के बाद केंदर से जो राइस सरकार को सहयोब मिलता था एक उनके सामने एक कवच था वो बचाने वाला वो चीज हट गया है अब राइस सरकार के पास बस एक मात्र एक ही उपाय है कि अगर अच्छा काम कड़ेगी तो उसको जन समर्थन मिलेगा लेकिन तीसरी बात दिया है कि AIDF के आने के बाद एक अलफ संक्षियों का फुट बेंगी कंग्रेस की तरब से खिशा गया है तो इन सब सारी चीजों का असर जो है गोगोई सरकार के काम काज पर हुआ है और मुझे लगता है कि यह सब सारी चीजें कंग्रेस के खिलाफ है अगर कंग्रेस को फिर से जन्मत की और आना है पबलिक का समर्थन लेना है तो उसके काम करना होगा और आपसी फूट को दूर करना होगा और पिसले एक दो साल से सरकार जनहित कार्जों को करने में पिफड़ रही है किवल उनका अधिकान समय सरकार को बचाने में गया है और मुझे लगता है कि इसका प्रभाव अगले विधान सब्सक्राव में देखने को मिलेगा अगर सरकार एक काम नहीं करती तो तो उसे मत्डान के दौरान जन्ता का समत्र नहीं करें देखिए जिस तरी कि भारत तो इसकी जन्ता ने कांग्रेस को में पांसो प्यालिस के वो चवालिस में शिवट गया है आप निश्यत रूप से मान कि जाए कि आनने वाले विधान सभा के निर्वाचन दोहजार सोदों के इसका मूल कारण यह है कि आज करुंझाइकी सरकार जो कि युद्री बार सब्सत्र जो जन्ताय करों के गहां क्जार है अज हम कानून व्यवस्था की बात करें अवयद्भुषभैट की बात करें आज कासी रंगा में जिसंतर परिके जहानद्रों की हेत करेंगें आज माजूली के प्रोटेक्षिंस की बात करें, फ्लट की बात करें, हम इरोसन की बात करें, हम देखते हैं कि हर जगह ये सरकार की फील हो चुकी है, और जनता का विश्वास इस सरकार के पती उठी और ये सरकार जनता के लाब के लिए कुछ भी नहीं कर रहे हैं, अपनी फूरसी के लिए, जिस तरीके की लड़ाई अज कांग्रेस के अंदर में से फूरसी के लिए हो रहे हैं, और जैसा भी शंबाद देखने को आया, और जिस तरीके से तरुन गोगई अपने पुत्रों मोह में, पुत्रों मोह में गौरों गोगई के लिए, जिस तरीक और जन्ता त्रस्त है और जन्ता का विश्वाश इस सरकार के पकी उठ गया है और जन्ता चुनाओं का इंतजार करें कि चुनाओं आए और हम अपने प्रशंद का सरकार बनाए और निश्यत्रू से जन्ता का प्रशंद इस बार जन्ता की प्रशंद भारती जन्ता पार्टी ह क्वेंकि एक मातर विखल असरह में कांग्रेश का एक मातर विखल भार्तीर पार्टी और वी के नित्यत्त में केंड्री कली यह सर्कार करें सर्क दोनुन मिल करके इस असरम का चभू की विकास करेगी आप सा झाल न्हें राजचिक पतामीद उड़ाश है, आप पतामीद आमार नरेनल मुदिर नुखा, आर रसर से दुखार जेतो बिभिन न अनुस्थान प्रोटिस्थान अप्रमाइगुटे भारब दुखा, कि आवटे विजेपी आरसर से खाहे रेस्टू, इस दुखार जेतो बिभिन न आप इमान कस्तो बुले, आरसर से दिया निन्ना करे, जे प्रेशिदेन्ट कोनुब परहन मंगी को, तो इक हमार न अचे है, आमार खिवादेलो जिमान बिला खड़ेश वासी, आता हमार आर पिशोट आता इलेक्शन आप हमार डेकाई को जे खिवादेलो खड़ेश वार आर रेकाई को जे खिवादेलो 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 जे खिवादेल प्रोटेक्टि प्रोटेक्टेशन आमोट इमान वेशी उस्वान करा हो यह रसे यह बेसिक बीदान। जो भाव ब्रखो पताव मिनित तेनीक वार होनो आरो एंटी इनकम बेंची ठाके दवावसर पुरिशे कीटिके है आरेस आरो निर्भीक बावे तोला तोले निर्षाट्रावे काम कोड़ा अमार गोंगे से शिलिवो महेले अमा माजटे ठाकी कोला खमावाट नाहिक्या हो यह बावला कारना भाव और अखमाव पताव इमीद आमार उठ्धान तो किसम्लान पुरिशा भी महने लेशु अरे तो भीकममादे एको सब्रीष्ता सित्वर इटोर अमां नभुएड़े के दिपठाल के अखमा रायजे भभी से अनो खमाटा भी शेट अनो खमाटा दिसमा अनने एप्सलीट मजरब्य दिसमा आर भी तोला रायजे खेवाए पुरिवर्टे क्यों खमाटा वे हालाकि दूसरी बार सत्ता में आने के लिए पार्टी ने अनेक तिक्रम लगाय थी पोडोलेंड में हग्रामा महिलारी नेदित वाली बीपीएफ के साथ साथ गाट भी किया और चंदन ब्रह्म प्रमिलारानेकं रिहन देमारी आदिताओं के मंत्री मंदल में सामिल करके महत्वकुन मंत्राले विख मुलेंगे सरकार के दूसरे कारिकाल में आकर पार्टी की भीफलताओं की लिस्ट लंबी होती चली गए इसी दर मैं बद्रूती नेजमल की नेदित्त में तदकालिम युडियम बरतमार ए आहे पुटियों तद मुस्लिम बद्दाताओं को दिछा कर अस्तित्त में आजुगा थे पार्टी हर मोर्चे पर पिफलता का कृतिमान अस्थापित करने यहां तक कि केंद्र से आने वाले धन्वे खर्च लेनोते थे वहीं भरस्ताचार चड़म पढ़े देखे मैं आपको यह बताऊंगा कि कॉंग्रेस जो अभी शासन कर रही है तरंगोवई के नेत्रित में उसको दो भागों में हम देखते हैं सुरुवाद का जो दस साल था वो प्रगती का था एक अच्छे प्रशाशन के रूप में था लेकिन यह जो अभी पिछले तीन वर्सों में तीसरे तरंगोवई का इसमें पार्टी सिर्फ अपनी अंदरूनी हालातों से जूजते हुए और किसी तरह अपने कामकाज को चलाने वाली पार्टी के रूप में दिखाई दिया रही है पिछले दिनों आपने देखाऊगा कि राज्य में विपक्ष जितना कारगर या जितना परिशान करने वाला नहीं तरंगोवई के लिए बना उससे ज्यादा उनके पार्टी के अंदर यूवा विग्रड़िट खासकर है मनतों विश्वशर्मा के नितुत में जो पार्टी बीत रही है पार्टी नितृत को समझ में नहीं आ रहा है कि इन युवाबी रहायकों को किस तरह से नियांतित किया जाए शुर्वात का दस साल प्रगती के अथा विपक्ष के ना होने के बरावर तरंगोई सरकार ने शुर्वात के दिनों में कई अच्छे काम किये प्रग आपराधिक मामले घुसपैट और कई ऐसे मागाई इन समुद्दों पर लगती ही नहीं है कि यहां सरकार अपनी भूमी का निभा रही है सिर्फ तरंगोई अपनी सत्ता को बचाने के लिए लगातार संघर्स कर रहे हैं पार्टी आला कमान को किसी तरह से समझा भूजाकर अपनी सत्ता को परकरार रखने में लगे हैं पार्टी को लोगों ने बहुत ही बड़ा जनाधार दिया था और उमीद की जा रही थी कि यह जो तीसरा टर्म होगा तरंगोई सरकार की वो प्रगती में नए नील का पत्थर सावित होगा लेकिन ऐसी इस्तिती दिखाई नहीं गी आज इस्तिती यह है कि विश्वशन जन्रता घटी है पार्टी की मोदी के उद्य के बाद भाजपा का जो शाषन आया उसके बाद से इस्तिती ऐसी बनी कि भाजपा परडेस में एक अच्छा नित्त देने की इस्तिती में दिखाई देने लगी है एजीपी का जादक सवाल है वो सुरू से ही अपनी विश्वशन जन्रता खोड चुकी है यहाँ इसलिए मुख विपक्ष के तौर भाजपा का उद्य हुआ है और इस बीच बदरूदी अजमल की पार्टी ने भी अपनी पहचान बना ली है उनका एक खास भोड बैंक है जिसके आधार पर उनके विधायकों का चुनना तैम आना जाता है खासकर कॉंग्रिस का ही भोड बैंक है जो बदरूदी अजमल के साथ आज जूड चुका है ऐसी इस्तिति में आने वाले समय और आने वाले बिधान सवा चुनावर में पार्टी खासकर कॉंग्रिस पार्टी तरुण गोल के लित्रिक में अपनी सत्ता को बचा पाएगी ये कहना मुझा मुझा दिखाई दिए रहा है जिस तरह की राजनती अजमल कर रहे है वैसी इस्तिति में उनकी संभाबना को आप नकार नहीं सकते हैं है यह सही है कि उनकी पार्टी को इसपस्ट बहुमत मिलेगा इसमें सक है लेकिन गटबंदन की सरकार नहीं हो और उसमें संख्या के हिसाब से जल को नित्रित्यु का मौका मिलता है तो यह करना मुझकिल है कि आप उनको नए सीरे पूरी तरह से खारीज कर दें राजनती में कुछ भी संभब है ऐसी संभावनाब बन सकती है कि यह बड़ा महतुन प्रस्ण है कि अल्ली और पुली यह कॉंग्रेस के परागत कोट लेकिन पिश मतलब अस्तम में एयोडियेफ के आने के बाद अलीव वोट में भी भाजन हो गया है उसका एक बड़ा तबका जो है अभी एयोडियेफ के साथ चला गया है तो इसके कॉंग्रेस को नुक्षान हुआ है दूसरी बात है कि जहां तक कुली की बात है तो चाय जन जाती का जो वोट बैंक है अब तक कॉंग्रेस के साथ रहा है लेकिन पिशले कुछ बर्सों से भारतिये जनता पार्टी ने भी चाय जन जाती के ऊपर काफी ध्याम दिया है और पिशला एक दो चुनाव देखने से ऐसा लगा है कि चाय जन जाती के वोटों में भी भाजन दिया और जीत करके लोग सभाविज है ना पहुंचे है तो अब चाय जन जाती जो वोट बैंक है वो केवल कॉंग्रेस का ही नहीं रा गया बल्कि कॉंग्रेस और भाजपा के बीच में भीभाजित हो गया है बंगाली वोट जो है खास करके बड़ाक भैली का जो एरिया है सिल्चर है परीमगंज है वो ने वो एरिया टाइम टू टाइम जो है बदलता रहता है जैसे पिसले चुनाव में वो पॉंग्रेस को समर्थन दिया था लेकिन बंगाली वोट बैंक में भी भाजपा और और जो हमने पॉंग्रेस की हिस्सेदारी है तो अब यह पहले जैसा चीज नहीं रहा कि अलिकुली और बंगाली यह जो भोट हैं वो पंग्रेस के प्रागत हैं हम काम करे यान नपर प्रावट हमको आना है वो जबाना है नहीं वह बदल गया कि मैं पहले भी कर चुका हूं कि आपको बिकास करना पड़ेगा काम जो है नकरना पड़ेगा आच इन लोगों को अपने राजनितिक खिल्द के लिए इस्तेमाल तो किया लेकिन काम नहीं किया इनको मौका नहीं मिला उनका जितना विकास होना चीए वो पिकास है नहीं हुआ तो मुझे नहीं लगता है कि इस वोट बैंक पर कंग्रेस फिरी दोबारा जीत कर आने आपाएगी क्योंकि अगले चुनाव में उनको भाजबा और EIDF से जबर्दस्त पर्तिद्वन्दिता करनी परेगी उनको उनको चुनावती जो हैने मिलेगी उस चुनावती का कंग्रेस को सामना करने के लिए तयार होना परेगा अगर कंग्रेस तयार नहीं हुई तो उसको पब्लिक सवाल यह उठता है कि इतनी सारी विफलताओं और यह मित्ताओं के बाब जूत आखिर सन 2011 में फिर से सत्ता में कॉंग्रेस वापस कैसे आगे तो क्या राजी की जन्ता प्रमित्थी या अनिकोई कारन था कि कॉंग्रेस तीसरी बार सत्ता में वापस आगे आए आगे दिए चुंकि केंद्र में भी दूसरी बार 2009 में कॉंग्रेस की सरकार पंचुपी थी इसलिए राजी की जन्ता की भी कॉंग्रेस तो विफलते पर करार थी कारण यह था कि पक्षितल असमगन परिशन भारतिय जन्तापाटी आपसी खिच्चतान में फसी थे जिसकारण वोटरों के साब थोस रुपन को विकल्प नहीं दिखाए जिसे चला देस्तिया देसे की इबीम में हेरा फिरी के दिविन नस्तर पर आरोग लेंगे कॉंग्र कि जिसी अुष्य मत्र करते हैं कि देबर भी बदले और भत्वा का अशायं बढ़ी और बदाव कर तरूंगोगो के सब से आधि में रहें तका लेंग स्वास्ति मंत्री डंक्तर इन्मंतकर न कुष्य शरमाने कंगा दवरान की परचार करवा दिया कि इस बार शिक्षा विभाद में अधिक फंद आएगा इसलिए स्वास्थ के साथ शिक्षा मंत्राले भी लेगा वहां कि ऐसा है राजनीती में कुछ चीज भी असंभव नहीं है असंभ के एक तिहाई विधान सवाद छेत्रों में मतलब अलशंक्षक मत दाता जो है वो निरनायक इस्थिती में है तो अगर कॉंग्रेस और भारतिय जनता पार्टी और AIDF चुनाव लगती है और मतों का अगर धुरी करन होता है तो ऐसी इस्थिती में ये संभव है लेकिन अभी बरत्मान इस्थिती को देखते हुए मुझे नहीं लगता है कि AIDF अकेले सरकार बनाने की इस्थिती में होगी कॉंग्रेस की इस्थिती अभी ऐसी नहीं हुई है कि वो अलशंक्षक जो है मत एक तरफा जो है AIDF की तरफ होंगे चुनाव में तो राजनितिक नेता बड़े बड़े दावे जो है न करते हैं कुछ भी किया जा सकता है लेकिन अभी तक मुझे नहीं लगता कि ऐसी इस्थिती बन गई है कि AIDF अकेले अपने दम पर सरकार गठन करेगी हाँ उनको इतना जरूर है कि AIDF जिसकी भी सरकार बने निर्णायक इस्थिती में होगी लेकिन अकेले सरकार बनाने की इस्थिती में नहीं होगी निश्चित रूप से इसका परभाव जो है न होगा इसमें कोई दोड़ाय नहीं है क्योंकि लोकसभा के 14 सीटों में से भाजपा को 7 सीटों पर बिजय मिली है तो साफ सीटों पर बिजय मिलने का अर्थ पर इसका मतलब साफ है कि असम की जनता ने भाजपा को समर्थन दिया है तो मुझे लगता है कि 2016 में जो चुनाव होगा उसमें भाजपा अकेले सरकार बनाने की स्थिती में नहीं भी हो किन्तु इतना बहमत जरूर हासिल कर लेगी कि भाजपा के बिना कुई सरकार का गठा नहीं हो सकता असम गनिपर्षद जिस तरह से पिछले कुछ बर्षों के दोरान अपना जनाधार होया है और उसका फैदा भाजपा को जो है न मिला है कंग्रेज का भी एक वोट बैंक जो है भाजपा के तरफ आया है तो अगर ये एक दो साल में भाजपा का परदर्शन अच्छा रहा और असम और पुर्वत्तर छहत के लिए अगर केन सरकार ने अच्छा काम किया तो इसका प्रभाव निश्ची तूप से असम की राजनीत पर होगा और इसका फैदा भाजपा को 2016 में होने वाले विधान सभाज चुनाव में मिलेगा कहा दयता है कि चुनाव के बाद हिमंत विशु सर्मा का कद इतना उचा हो गया कि मुख्यमंत्री तरुन गोई इसे सहाज़ता से नहीं ले पाए और हिमंत नाम केवलं का जाप करते रहने वाले तरुन गोई हिमंत से खार खाने लग इसके बाद शुरू हुआ सत्ता का क्लाइमेक्स दोनों नेताओं के बीच शुरू हुआ साप्चो चुन्दर का ख्योगा हिमंत के नेत्रितों में विधायकों और कॉंग्रेस नेताओं का एक गुट तयार हुआ सिल्सिला शुरू हुआ सिकायतों का दिल्ली चलो अभ्यान चला हिमन्त पुट दिल्ली जाकर गोगोई के विरोज में कांग्रेस सरकार की विफलताओं फेरिस्ट सोग कड़ाता और गोगोई और उनके सिफा सलार जाकर सफाई पेज कड़ाता थी कुछ दिनों तक चुप चुपा कर अरोग पर त्यारोग का यह सिल्सिला चला जो बाद में खुल कर चलिए आला कमाने दोनों ही गुट की बाते सुने अस्वासन दिये किसी के खिलाफ कोई कार भाई नहीं के देखे सरकार में आज ती तीसरी बार सरकार कांग्रेस बनाने के जो मेरे को लगता है कि आज जनता का विश्वास इनके उपर जो उठके है उसका मूल का रहा है इस सरकार के अंदर में अगर आप देखें तो पियोन से लेकर के मिनिस्टर तक सारे भ्रस्टाचार के आकंट में डूए हुए और जिस तरीके से गरीबों की गाड़ी कमाई क का दुरुपयोग हो रहा है अपवे हो रहा है इस जनता इस चीज़ को नोटिस कर रही है क्योंकि आज केंदर सरकार से भी बहुत पूजी आई लेकिन उन पूजी को जनता के कामों में नहीं लगा करके उसका अपवे क्या गया है और अपवे करके भ्रस्टाचार के आकंट widow करके यह लोग जिस तरिके से जनता को जनता जिस तरिके से परिशान होई और जितने वी इसकीम्स है जितने वी असनी इस नियुक्ता। उनका जो है क्रियानिवन सही तरीके से नहीं हुआ और लूट खसोड कर रही है इसलिए मैं सुचता हूँ कि यह मूल कारण है दूसरा कारण है कि अहम की भावना जिस तरीके से आज माननी तरुम गुबेजी बात करते हैं या उनके मिनिस्टर्स बात करते हैं वह जनता के जो सोचते हैं कि असम के अंदर में हमेशा कांगरिस के सरकार रहेगी और जो सरकार जो चाहेगी वह करेगी इसलिए यह सरकार जो है ब्रस्टाचार में पूरी डूबी हुई है और जहां तक सुशासन की बात है मैं कहता हूँ कि गुड गवर्निंस भी में आज लाइंड आडर की बात करें तो उग्रवादी खुले आम आज आपने देखा प्रिया बस्वत्री कांट के अंदर कितनी लच्जा जनक और शर्मनाक यह घटना थी और हम लोग ने टीवी में देखा और ऐसी घटनाएं हो रही है और सरकार मौन बैठी हुई है और आक्शन जब लेती है तो लोगों को गिरिप्तार करती है तो निश्यत में सुचता हूं कि कानून ब्यवस्ता के नाम पे भी जनता तरस्त हो चुती है आये दिन अपहर चोरी डगएती हत्या महिलाओं के प्रती जो यह अप्रहद हो रहे हैं उसमें बहुत ज्यादा बढ़ोती हुई है बलतकार की घ दर्शत हो चुके है कि वह अभी सौच रहे हैं जल्दी से सर्कार जाएं और सरकार सब कुछ जान करके भी वह उनके पास पूई सदिक्षा नहीं है जनता की भला करने के लिए उनके मन में कोई ख्याल जैसे आता ही नहीं कि हम जनता का कोई करने का कोई काम करें तो मेरे को लगता है कि यही संभूल कारण है इस सब्सक्राइब मुझे आठा कठा को हुँ है आपनी जडी आठीया सिल्शो तो लोकोहबार हो वी इस अमसी जडी एटियाज इत्याज तो आमार लोकोहबार निर्वासन तो आपनी साइज है अपनी देखिवो जो यही एटियाज आमार लखी भूटु जगी शेए सिल्शो रण आमार हारी से अपनी अखमोर जडी पतामी ता तेट सिल्शो भे लोकोहबार तो जडी साइट ता ज्वा बिदान होबा और आमार हुई ज्वा लोकोहबार जिकिनी भूट आमार सुस्विदा देट दांगो कर्यान पाइट जिकिले ता जनी गाठनी विलाक समय्क शाबो एकशेफ लोकोहबा शिल्शो मजी वहर बेले ह few मेजवाटी दम्नेटेट सितिए हो, हिंदू दम्नेटेट सिति एफ ताझ कीनु खकल उते मेजवाटी पहिसे ठीक तेने रहे अखा मन्दुलो ना पटाफ मित आवेगी ज्वारों माझतु हुआ अगोपटले किमां सित पहिसेद मेजवाटी पहनास अब अखमा जनों आठेनी निकवान होए जै मौ आपनाक अकटे कोलो जो अंकोर्डवे गारोर गुविंदा, मुसल्मानों, सान्खाय खकलो जनों पुस्तिक अकटेटे कोरी अमार जनों आठा अखमे जातिक अखन कोरी है कि याद बीजेपी हिंदु ट्रयाप टो जै अकल क्रिया कोरी तेंग लोग उठान कोरी हो काना अधेगी धोटो कि तेंग पुराना से तेंगे अखम्रोड आए गाता तो जिकीनी आमा इंटेलेक्स्वेल अखमार भोलवा मुसल्मान लोग तेंगे इतीमेटे नासाथ कोरी से आरो आमार जिकीनी पुम्रोड मुसल्मान इक अखमिया तेंगे लोग उठान कोरी से अखमात कोंग्रेस देले उठान कोरी से आरो ए जनगाठनी अखमात भोगलेक पुरवे खे और अटीटोयल गोवेंजी तेंगे नी साय कहते हैं इस घर को आग लगे घर के जिराथ से जीहां अभी हाल ही में बुलोग सभाज चुनाव में कोंग्रेस का सूपड़ा साफ भोगले राज्य के कुल 126 विधान सभा चेत्रों में से 20 में कॉंग्रेस 25 में AI UDF 71 में भाजपा और 10 चेत्र में अन्य पाटियों को बढ़त मिली सवाल यह है कि यदि मोधी लहर का असर था तो AI UDF को 25 चेत्रों में बढ़त कैसे मिली बाग्यों के तरीकों को लेकर गोगोई गुट चाहे जितना सवाल उठाय लेकिन बाग्यों का अरोग निराधार नहीं है राजी की जनता इस चासन से निराश हो चुकी है जिस प्रकार पाइवेट लिमिटर कंपनी की तरह तरुन को कोई सरकार को और भुवनिश्वर कलीता प्रदेश कॉंग्रेस को चला रहे हैं इससे ढूपने से कोई नहीं मचा सकता उपर से पार्टी में जाडी संघर्स भाग करण कर रहा है सब कुछ सुना और समझ कर भी पार्टी आगाकमन इस पर वोदह पोई कार रवाई नहीं कर रहा है इससे सचे कोंग्रेस हटा से कॉझम्रेस को प्रदेश म्मुक्यालाय राजीप्शवस्वर्बवन में दिया कॉंग्रेस का सिर्ष नेत्र चाटुकारों की जुन्डली से खिरा हुआ है और पार्टी की बास्तवी की स्थिति समझने की उसे फुर्सत नहीं नेताओं की अकर्मनेता और घस्ताचार के साथी पार्टी के अंदर का घमासान इसे खोकला कर रहा है दोहजार सोलों के चुनाओं सामने है और आला का मान निश्चिंत ऐसे में कॉंग्रेस का बोता क्या है आईए देख देखे हैं दोहजार सोलों के चुनाओं पड़ना अब समय हो चला गए इसका रिकर्ण से विदा लेने का लेकिन असर्ट की दी में खबरों का से जिला जादिए तब सकते हैं आप सभी को स्रीपिता हुआ नमस्ता